धर्म प्राण सुंदर साथ जी, सज्जन वृंद, कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के लिए भारत सरकार ने जो कदम उठाए हैं और माननीय प्रधानमंत्री जी ने जो घोषणा की है, उसको हम सभी को अक्षरशः पालन करना है। ये बहुत भयंकर महामारी है। जिन देशों में इसने अपना भयंकर रूप दिखाया है, उनमें से एक देश ईरान भी है। उसका वीडियो किसी ने मुझे भेजा था, तो उसको देखने से हृदय द्रवित होता है। कितनी लाशें सड़क में पड़ी हुई है, उसको कोई उठाने वाला नहीं है। कितने लोग सड़क के किनारे पड़े हुए खांस रहे हैं, उनको कोई सहयोग पहुंचाने वाला नहीं है। ऐसी परिस्थिति हमारे देश में ना आए, इसके लिए सरकार कड़े कदम उठा रही है। ये हमारे लिए, जान बची तो लाखों पाया, ये कहावत है, ये सचमुच सही है। हमारी जान बचेगी तो संपत्ति तो लाखों मिल ही गई है, फिर और मिल जाएगी। इसके लिए हम लोगों को इस खतरे को बढ़ाना नहीं है। मैं आप सबको डराने के लिए नहीं कह रहा हूँ, ये यथार्थता है, उससे अवगत करवा रहा हूँ। इसलिए मीडिया के माध्यम से जो भी सही मार्गदर्शन प्राप्त हो रहे हैं उसका पालन करें। ये हम लोगों के माध्यम से ही फैलता है, या कोई हमें दे जाता है, फिर हम उसको दूसरों के साथ में बांट लेते हैं। इस लेन देन को बंद करना बहुत आवश्यक है। इसके लिए ये Lockdown है। हमारे सामने जो खतरा मंडरा रहा है, इस खतरे को हम अवसर में बदल सकते हैं। ऐसा कहा जाता है मैनेजमेंट में भी, जो थ्रेट्स हैं उसको Opportunity में बदलो। तो मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं, हमारे सामने जो खतरा है उसको हम अवसर में कैसे बदलेंगे? तो हम बदल सकते हैं, इसके लिए हम अनुष्ठान करें। ब्रह्मवाणी श्री tartamsagar का पाठ पारायण करें।
ये जिसके पास में यदि ब्रह्मवाणी नहीं है तो वो लोग Navtanpuri एप्लीकेशन से भी डाउनलोड कर सकते हैं। krishna pranami dot O R G उसमें से भी डाउनलोड कर सकते हैं। आप सभी के पास में स्मार्टफोन है ही, तो आप उसमें डाउनलोड करें और सभी परस्पर बांट लें। तो कोई एक दिन में एक ग्रंथ पूरा कर ले, दूसरा दूसरा ग्रंथ पूरा कर ले, तीसरा तीसरा ग्रंथ पूरा कर ले। तो ऐसा करेंगे तो आप लोग दो दिन से तीन दिन में तो एक पारायण पूर्ण कर ही लेंगे। इसी प्रकार आप दूसरे पाठ भी कर सकते हैं। मेहर सागर का पाठ, ये कृपा के सागर, पूर्ण ब्रह्म परमात्मा की गुणों स्तुति है, उनके गुणों का वर्णन है, उसका पाठ करेंगे तो भी बल मिलेगा। इसी प्रकार महामती श्री Prannath ji के जीवन वृत्त को आप जानते हैं तो याद कर लें। उदयपुर में बड़ी विकट परिस्थिति आई, मुगलों की सेना ने आक्रमण किया, पूरे शहर के लोग घर बार छोड़ करके जंगलों में भटकने लगे। जैसे ही ये समाचार प्राप्त होते हैं तो महामती श्री Prannath जी का हृदय बड़ा द्रवित हुआ और उन्होंने पूर्ण ब्रह्म परमात्मा से प्रार्थना की है। तो उस प्रार्थना के प्रकरण हैं, वो बिरहा के छह प्रकरण हम लोग नित्य पाठ के रूप में पाठ करते हैं, आप उनका पाठ कर सकते हैं। इसी प्रकार तो हमारे पास पूर्ण ब्रह्म परमात्मा का दिया हुआ मंत्र है, ये तारतम महामंत्र बहुत ही शक्तिशाली है, इसका हम जप करें। हम सभी ऐसा कार्य करेंगे तो जो भी नकारात्मकता है, नेगेटिविटी है, वो बिल्कुल सकारात्मकता में बदल जाएगी। इससे बहुत बड़ा लाभ होगा। जो रोगी जन्म और मृत्यु के बीच में झूल रहे हैं तो उनको बल मिलेगा, उनको शक्ति मिलेगी। जो लोग उनको सहयोग देने के लिए सेवा कर रहे हैं, डॉक्टर्स हैं, मेडिकल स्टाफ, पैरामेडिकल स्टाफ, और जो भी सिक्योरिटी एजेंसीज हैं, साफ सफाई के लिए कर्मचारी हैं और समाचार देने वाले मीडिया कर्मी हैं, ये सब जान को जोखिम में डाल करके मेहनत कर रहे हैं। तो इनको शक्ति मिलेगी, सामर्थ्य बढ़ेगा।
तो इसके साथ साथ हमारा भी कल्याण होगा। हम अच्छा कार्य करेंगे तो हमारा मन इधर उधर भटकेगा नहीं। व्यर्थ में उस सोशल मीडिया में समय लगाएं, अपने आँख को खराब करें, दिमाग को खराब करें, उसके स्थान पर ये पाठ पारायण करें। जो लोग श्री कृष्ण Pranami संप्रदाय के अनुयायी नहीं हैं तो वो लोग जो भी जिस इष्ट को मानते हैं उनके मंत्र का जप करें, जो भी पाठ कर, कर सकते हैं वो पाठ करें। जो भी अच्छाई के लिए आप कुछ भी करेंगे तो उसका पॉजिटिव वाइब्रेशन फैलेगा, बहुत बड़ा काम होगा। इसको रोकना हमारे हाथ में है। हम लोग नियमित होंगे, सकारात्मक विचार रखेंगे तो बहुत बड़ा काम होगा, बहुत अच्छा काम होगा। हम पूरी दुनिया की भलाई के लिए अच्छा करें, हमारी भी भलाई होगी, उसी में परिवार की भी भलाई होगी, हमारे साथ में जुड़े हुए लोगों की भी भलाई होगी, पूरे राष्ट्र की भलाई होगी, और मैं तो यहाँ तक कहूँगा कि पूरी मानवता की भलाई होगी। इसलिए अभी Lockdown का पीरियड है, इसको कर्फ्यू से कम ना माने और सभी लोग जहाँ हैं वहीं पर रहें और दूसरे से मिलना जुलना बंद कर दें। इससे ये वायरस बिल्कुल ही नष्ट हो जाएगा और हमें विजय हासिल होगी। तो ये बहुत बड़ा कार्य होगा, इसमें सबके सहयोग की आवश्यकता है। इस थ्रेट को Opportunity में बदलना ये हमारा कर्तव्य है। इसलिए मैंने कर्तव्य बोध सबके अंदर आ जाए इसके लिए ये बात आप सबके सामने कही है। आपको जितना ठीक लगे उसका पालन करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। Navtanpuri धाम में भी अभी किसी का भी आना जाना बंद है। यहाँ जो लोग रहते हैं और जो गरीब लोगों के लिए सरकार की ओर से कहा गया है उनको भोजन वगैरह बना करके देने का, उतना ही कार्य यहाँ होता है। उसके लिए जो वाहन को बाहर जाना पड़ता है उतना वाहन बाहर जाता है और कार्यकर्ता बाहर जाते आते हैं, बाकी दूसरा बिल्कुल ही सब कार्य बंद है। सब लोग यहाँ पाठ पारायण पढ़ रहे हैं, अनुष्ठान कर रहे हैं, पूजा पाठ वगैरह सब में संलग्न हो रहे हैं। इसलिए मैं आप सभी से यही प्रार्थना करूँगा कि आप इसको अवसर में बदल लें और सुखी रहें, स्वयं भी परिवार को भी सुखी रखें और सबको सुखी रखें। तो सबके लिए हमारी यही प्रार्थना रहेगी। मैं हाथ जोड़ करके आप सबसे अनुरोध करता हूँ।